राजिस्थान के किसान एक बार फिर आठ मार्च को जुन जुनु में जमा होने वाले हैं और इस बार उनके निशाने पर राजी की वसुंधरा सरकार नहीं बलकि देश के प्रधान मंतरी नरींदर मोदी होंगे आठ मार्च को पीम नरेंदर मोधी जुनजुनु में एक जनसभा को संबोधित करेंगे इसी दोरान पूरे राजस्थान के किसान अपनी समस्याओं पर पीम का ध्यान आकरशित करने के लिए यहां कूच करने की तैयारी कर रहे हैं जिसके मदेनजर प्रशासन पहले से ही सतर्क है और इस दिन सीकर जिसे किसान अंदोलन का गढ़ कहा जाता है वहाँ धारा 144 लगा दी गई है राजस्थान के किसान संगठनों ने जिस तरह से चितावनी दी है ऐसे में ऐसा लगता है कि 2017 वाला किसान अंदोलन फिर एक बार देखने को मिल सकता है पिछले साल राजस्थान के किसानों ने सीकर में लगतार 13 दिन तक आंदोलन करके राजसरकार को जुकने और समझोता करने पर मजबूर कर दिया था इस दोरान सरकार ने किसानों के 50,000 तक के कर्स को माफ करने का ऐलान तो किया था मगर इसे अभी तक लागू नहीं किया गया अब ऐसे में एक बार फिर किसान सरकार के साथ आमने सामने की लड़ाई के लिए तयार है